जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Suzlon energy कंपनी के बारे में बात करेंगे। देखिए, पिछले दिनों जब इसके क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था तो ऐसा उम्मीद था कि अब इस कंपनी का share price ऊपर की तरफ जाएगा और शेयर होल्डर्स को मुनाफा होगा। लेकिन जब से इसके क्वार्टर थ्री के नतीजे आए हैं, इस कंपनी के share price में कुछ खास तेजी देखने को नहीं मिली है। आप गौर किए होंगे तो पता चला होगा कि इस कंपनी का share price अभी भी डाउन ट्रेंड में ही है, अर्थात नीचे की तरफ ही जा रहा है। तो इस वीडियो में हम लोग ये जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर वो कौन सी कारण है जिसके चलते इस कंपनी का share price ऊपर की तरफ नहीं जा रहा है अच्छे क्वार्टर रिजल्ट आने के बावजूद भी, और हमें कब तक इंतजार करना होगा एक अच्छा मुनाफा कमाने के लिए इस कंपनी के share price से। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो कंपनी है Suzlon energy, आपको पता है रिन्यूएबल energy क्षेत्र में काम करती है, अर्थात वाइंड टर्बाइन और सोलर पैनल दोनों से बिजली बनाने का काम करती है। share price देखेंगे तो दस रुपये तीन पैसा है आज के दिन का share price है, और अभी डाउन ट्रेंड में, अर्थात share price नीचे की तरफ ही जा रहा है। हाई लगा चुका है तेरह रुपया, यहाँ से कंपनी का share price यहाँ तक आया है। और आप गौर कीजिएगा तो पाइएगा कुछ दिनों से इस कंपनी का share price दस रुपये से लेकर तेरह रुपये के बीच में ही ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। थोड़ा सा आपको क्वार्टर थ्री के रिजल्ट पर लेकर चलते हैं जो 28 जनवरी को आए थे। तो इसमें आप देखेंगे कंपनी का इनकम तेरह सौ इकसठ करोड़ से बढ़कर सोलह सौ पंद्रह करोड़ हो गया है, अर्थात तीन सौ करोड़ का शुद्ध मुनाफा हुआ है कंपनी को सिर्फ तीन माह में। प्रॉफिट की बात करें, शुद्ध जिसको पीएटी कहते हैं, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, उसको देखेंगे तो कंपनी को लॉस में था क्वार्टर टू में। इस कंपनी ने तीन माह में उस लॉस को रिकवर करके क्या लंबी छलांग लगाई है, सैंतीस सौ तिहत्तर करोड़ का शुद्ध मुनाफा हुआ है। अर्निंग पर शेयर भी देखेंगे तो क्वार्टर टू में माइनस में था, माइनस जीरो पॉइंट जीरो वन था, जिसको रिकवर करके जीरो पॉइंट जीरो चार रुपये तक कंपनी आई। अर्थात क्वार्टरली रिजल्ट कंपनी के काफ़ी शानदार आए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी share price में कुछ खास तेजी देखने को नहीं मिली है। तो आइए अब उस मेन कारण पर बात करते हैं कि किस कारण से कंपनी का share price ऊपर नहीं जा रहा है। तो आप समझिए, आप देख रहे हैं कि मार्केट काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल है, अप डाउन अप डाउन इसमें चल रहा है। एक माह से मार्केट में हलचल बना हुआ है। उम्मीद था कि बजट आने के बाद मार्केट स्थिर हो जाएगा और लंबी छलांग भी लगाएगा। हालांकि आप देखेंगे तो सेंसेक्स और निफ्टी लंबी कई बार छलांग लगाए भी, लेकिन वहाँ पर स्टेबल नहीं रह पा रहे हैं, बार बार लुढ़क जा रहे हैं। तो एक ये कारण है मार्केट के अप एंड डाउन जाने का। दूसरा है एफ आई आई वाले दबा के सेलिंग कर रहे हैं। एफ आई आई अर्थात फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर, इन लोगों का कहना है कि जो अमेरिका का फेडरल बैंक है उसने अपने इंटरेस्ट रेट को काफ़ी हाई कर दिया है। तो जब भी इस तरह की न्यूज आते हैं तो एफ आई आई वाले दबा के सेलिंग करते हैं। तो ये दो तो प्रमुख कारण है। तीसरा देखेंगे तो दो तीन दिन से डी आई आई वाले भी सेलिंग कर रहे हैं। डी आई आई अर्थात डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर, जिसमें बैंक और म्यूचुअल फंड वाले आते हैं। इन लोगों का कहना है कि चूंकि मार्केट का मूड समझ में नहीं आ रहा है, मार्केट बहुत ज़्यादा वोलेटाइल है और एफ आई आई वाले निकल रहे हैं तो हम भी थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट अपना बुक कर रहे हैं, निकल रहा है। लेकिन डी आई आई वालों से उतना खतरा नहीं है, डी आई वाले बेच रहे हैं तो रिटेल वाले जो हम लोग हैं बाई भी तो कर रहे हैं, इससे मार्केट संभल जाता है, ज़्यादा लुटकता नहीं है। लेकिन इस कंपनी के share price के नीचे जाने के या ये कहीं के ऊपर नहीं जाने के बेसिकली यही दो तीन प्रमुख कारण है। तो अब क्या हो सकता है आगे? आगे ये हो सकता है कि Suzlon energy का जो share price अभी दस रुपये के आसपास है, वो कुछ दिनों तक आप जब देखेंगे तो दस से तेरह रुपये के बीच में ट्रेड करते हुए नजर आएगा।
जब तक यह दस रुपये से नीचे नहीं जाएगा इस कंपनी के share price में स्ट्रेंथ देखने को नहीं मिलेगी। तो आप क्या कर सकते हैं, अगर आपने इस कंपनी के share price को दस रुपये या ग्यारह बारह रुपये पर बाई किए होंगे तो जाहिर सी बात थोड़ा सा आपको नुकसान हो रहा होगा। तो आपके लिए अपॉर्चुनिटी है, आप या तो एवरेज कर सकते हैं या जो नए लोग हैं एंट्री लेना चाहते हैं वो बाई कर सकते हैं इस कंपनी के share price को। अभी इसमें मौका, देखिए कंपनी के फंडामेंटल ठीक है और फ्यूचर पर बिल्कुल शक मत कीजिए, फ्यूचर एकदम इसका कंपनी का ब्राइट है। मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ इस कंपनी के फ्यूचर के बारे में। यहाँ देखिए, साल 2022 शुरू हुआ है ना, यह साल रिन्यूएबल energy के लिए मतलब रामबाण बनकर आया है। इस साल रिन्यूअल रिन्यूएबल energy क्षेत्र में जो कंपनियां हैं काफ़ी बूस्ट करेंगी, बहुत अच्छा ग्रोथ करेंगी इस साल के लास्ट तक। उम्मीद है कि 2022 के लास्ट तक Suzlon energy का जो share price अभी देख रहे हैं आप दस रुपये के आसपास है, ये चालीस से सत्तर रुपये के आसपास इस साल के लास्ट तक चला जाएगा। उम्मीद है 300 से 500 परसेंट का रिटर्न यह कंपनी साल के लास्ट तक दे देगी। अब समझिए, मान लीजिए जिनको घाटा हो रहा है, कुछ लोग इसको कंपनी के शेयर को बेच कर निकलना चाहते हैं, तो क्या करेंगे, इस कंपनी का share price अभी डाउन ट्रेंड में है, नीचे आएगा, लेकिन कहाँ तक नीचे आएगा, सात आठ रुपये तक नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा कहाँ तक जा सकता है, इक्कीस रुपया। शॉर्ट टर्म में इसका अप ट्रेंड में इसका शॉर्ट टर्म टारगेट है इक्कीस रुपया। जब बीस इक्कीस रुपये के आसपास जाएगा तो अब आप बेच कर निकल जाइएगा। या अभी भी जो लोग बाई करते हैं दस रुपये के आसपास, जब कंपनी का share price बीस रुपये हो जाएगा, अप ट्रेंड में इसका टारगेट इक्कीस रुपया, वहाँ पर बेच के निकल जाएगा, डबल का फायदा हो जाएगा। तो ओवरऑल बात करें तो कंपनी के फंडामेंटल ठीक है, इसका फ्यूचर ब्राइट है। बाकी बाई करने के लिए अभी मौका है, एक दो दिन और इंतजार कर लीजिए। share price अगर और डाउन जाता है तो बाई कर लीजिए, या एवरेजिंग करना चाहते हैं तब आप एवरेजिंग भी कर लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ मैंने जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं मुझे comment करके बताइए, मैं उस पर वीडियो लेकर आऊँगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।